कि है खर्लो बच्चों हम लोग थर्मो डाइनेमिक्स पढ़ रहे हैं और इसमें आज का जो हम लोग का टॉपिक है वह है इंट्रॉपी और इंट्रॉपी चेंज और उसके बाद हम लोग इंट्रॉपी ऑफ डिफरेंट प्रोसेसर्स के लिए पढ़ेंगे ठीक है तो यह आज हम लोगों को पढ़ना है और जानना है इनके बारे में तो इंट्रॉपी है क्या सबसे पहले तो यह जानना होगा कि इंट्रॉपी क्या है तो जब इसकी बात कर रहे हम लोग तो यहां आपको हम बता दे कि कि किसी भी सबस्टांस के अंदर में कि किसी भी सबस्टांस के अं रैंडमनेस है जो मूवमेंट है कि किसी भी सबस्टान के अंदर में जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स है उन पार्टिकल्स का जो रैंडमनेस होगा जो मौवमेंट होगा कि उसी का में जर्मिंट जो है उसी का जो वैल्यू होगा उसी को हम लोग इंट्रॉपी कहते हैं कि जैसे अगर आपसे पूछा जाए कोश्चन यह हूँ कि कि आइस और वाटर कि आइस और वाटर में ज्यादा रेंडमनेस किसमें यानि पार्टिकल्स के बीच में ज्यादा मुव्मिंट किसमें तो अब यह सी बात है वाटर में होगा तो वाटर की इंट्रॉपी क्या होगी ग्रेटर होगी और आइस की इंट्रॉपी क्या होगी लोग तो इंट्रॉपी है क्या है टो इतीं मेजर आप रेंडम्स कि टीज मेजर्मेंट ओ wsp है नेस अफ रेंडमनेस और पार्टिकल्स फॉस्स्टांज क्लिए तो छलें देखिए उसका centra टीफिनिसंट जो यह sometli देख ले aparece है तो इटीज मेजर ओफ डिशॉडर और रेंडमनेश ऑफ और सिस्टम इच कॉल्ड एज इंट्रॉपी इटी डिनोटेड वाइश इसको हम लोग इस से डिनोट करते हैं अगर हम लोग आइस के रेंडमनेश की बात करें वाटर और वेपर में कंपरीजन करें तो वेपर का ज अब एक वात यहां पर करें कि एक कंटेनर है उसे मान लो दो पार्टिकल है और एक कंटेनर है उसे मान लो इस तरीके से चार पार्टिकल्स हो तो पार्टिकल्स का मूव्मेंट किसमें ज्यादा होगा रैंडमनेश किसमें ज्यादा है तो किसमें ज्यादा है फोर पार्टि तो ओवा प्रोपर्टी typ себе सबस्क्रांति उप्रोपर्टी जो की आपका नंबर गौफ पार्टिकल्स पर्डिपंड करता है उसको हमँ लोग इक्स्टनिब प्रोपर्टी collected हे तो यह जो प्रोपर्टी हुआ हम लों का यह और कुछन सा है एक्स्टनिब प्रोपर्टी है इस्टेट पर डिपेंड करता है यह किसी सिस्टम के द्वारा कवर किये गए पात पर डिपेंड नहीं करता है इस वज़सी क्या है आपका स्टेट फॉंक्शन और यही रीजन है कि इसका हम लोग डेलटा इस क्लिएट करते हैं चेंग इन्टॉपी क्लिएट करते हैं अब यहां पर हम आपको कुछ पता है बात कि देखो इंटॉपी की जब हम लोग चर्चा कर रहें तो इंटॉपी आपका इंट्रॉपी जो है उसे बात करो तो जैसे अगर यहां पर कुछ पार्टिकल्स प्रेजेंट होंगे उन पार्टिकल्स में हम क्या करते हैं यहां पर हीट प्रोवाइड करते हैं हीट प्रोवाइड करेंगे तो उसकी इंट्रॉपी जो होगी वो बढ़ जाएगी ठीक है उसकी इंट्रॉपी जो होगी वो बढ़ जाएगी हीट देने से कायनेटिक इनर्जी बढ़ता है उके न उनका कायनेटिक इनर्जी बढ़ेगा उसी तरीके से माल लो यानि इarest system यहाँ पर हो 20डीग्री सेल्शिइस पर 3 parti क ise एक सिष्टम होई, धिरी सीपार्टिक पर 30 डीग्री सेल्शिइस पर होना है अब बताना एक किसमें ज्यादा randomness होगा यानि entropy किसकी अधिक होगी then obvious सी बात है कि entropy जो होगी वो किसकी अधिक होगी 40 degree Celsius वाले की क्योंकि temperature अधिक है तो यहाँ पर जो particles का movement होगा जो उसकी kinetic energy होगी हाई होगी greater होगी clear तो यहाँ से यह बात हम कह सकते हैं कि high temperature पर आपका entropy क्या होगा greater होगा high temperature पर entropy जो होगा वो क्या होगा greater होगा समझ में आगे इतनी बात चलो मतलब यहाँ से कहा जा सकता है कि entropy जो है जिसको हम लोग S से denote कर रहे हैं वो temperature के भी directly proportional है और heat के भी directly proportional है ओके यहाँ जो आपका entropy है वो temperature और heat दोनों के directly proportional है clear है अब चलो आगे कहान अगला point हम लोग का entropy change ओके चुकिए entropy के बारे हम बात कि कि एक इस state function है तो state function होने की वज़ाद से यहाँ पर गया है कि यह initial और final state पर depend करता है तो यहाँ पर change in entropy हम लोग प्रेडिक्ट करने के खुशिस करेंगे तो change in entropy मतलब क्या होगा final entropy minus initial entropy ओके ना final entropy minus initial entropy तो एक chemical reaction के लिए बात करें तो final condition कौन होता है product और initial condition reactant होता है तो डेल्टा is for a chemical reaction reactant entropy of product minus entropy of reactant ओके फिर आगे बात करें इसको लिख दिया हम sp minus sr note यहाँ पर हम लिख दिये हैं कि as we can see motion of particles increases with increasing heat and also motion of particles are greater at higher temperature that at lower temperature यह बात तो हो गया कि आपका जो heat है sorry entropy जो हीट और temperature दोनों के directly proportional है लेकिन यहाँ आप हम लोग चुकि change in entropy की बात कर रहे हैं तो यहाँ से एक point हम लोग को relate करना हो कि अगर दो substances है ठीक दोनों की heat बढ़ाएंगे तो अभियस्ची बात है कि entropy भी बढ़ेगा और entropy बढ़ेगा तो entropy change भी बढ़ेगा clear? entropy change भी बढ़ेगा तो delta s जो है यह heat के तो directly proportional है ओके यह जो आपका delta s हुआ यह heat के directly proportional लेकिन फिर आगे अगर आप बात करते हो temperature के साथ relate करने का तो चलो relate करते हैं यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर चार particle यहाँ भी चार particle यहाँ 20 degree Celsius और यहाँ पर 50 degree Celsius अब दोनों में हम 10 kilojoule heat provide किये हैं दोनों में 10 kilojoule का heat provide करा रहे हैं अब 10 kilojoule 10 kilojoule दोनों में provide करा हैं तो अब यह पूछ आपसे बताना होगा आपको कि entropy change ज़्यादा किसमे हुआ होगा मतलब इन दोनों के comparison में ज़्यादा entropy का increase किसमे दिखा होगा इन दोनों में इन दोनों में से किसमे तो अगर आप बात करते हो 20 degree Celsius वाले के लिए और 20 degree Celsius में अगर आप heat provide करते हो 10 kilojoule का एक supposed value है ओके तो 10 kilojoule का अगर provide करते हो तो यहाँ से क्या होगा कि यह कम temperature पर था और इसके particle को जैसे ही heat मिलेगा उसका जो motion होगा उसकी जो इस speed होगी वो sudden बढ़ जाएगी और बहुत ज़्यादा रिचेंज दिखाएगी लेकिन वहीं अगर इसकी बात करें 50 degree Celsius वाले की तो चुक्कि इसका जो है वो temperature क्या है पहले से ज़्यादा है 50 degree Celsius पहले से ही 50 degree Celsius है तो जब heat इसमें provide की है तो क्या होगा तो heat provide करेंगा तो जो change होगा वो बढ़ा ही कम change होगा इसको एक तरीके से और समझो कि दो लोग हैं एक के पास मान लो पहले से cycle हो एक के पास four wheeler हो दोनों को हम एक एक four wheeler gift करते है दोनों को एक एक four wheeler gift करते है ज़्यादा खुसी किसको मिलेगा अब्यस सी बात है cycle वाले को मिलेगा है ना उसकी randomness बढ़ जाएगी उसका excitement बढ़ जाएगा वही condition है वही यहाँ पर बात है तो ज़्यादा temperature जिस system का होगा उसमें अगर heat प्रोवाइड करते है तो उसका enthalpy change कम होगा जबकि कम temperature वाले में enthalpy change ज़्यादा होगा मतलब enthalpy change enthalpy change और Q के साथ तो directly proportional लेगन temperature के साथ inversely proportional ओके ना temperature के साथ inversely proportional relation हो गया और Q के साथ directly proportional जबकि अगर entropy की बात की जाएगी तो Q और T याने के heat और temperature दोनों के साथ directly proportional relation लेगन अगर change in entropy की बात की जाएगी या फिर entropy change की बात की जाएगी तो वहाँ पर आपका क्या होगा कि heat के साथ directly proportional और temperature के साथ inversely proportional relation होगा अब चलिए आगे बात करते हैं उन्हें सब चीजों को लिखे हम या पर for a small change in entropy ds equal to dq by t for reversible condition at absolute temperature reversible condition होगा तो वहाँ पर जो heat change होगा वो large amount में होगा बहुत बड़ा होगा ठीक है बहुत बड़ा होगा वो large amount रहेगा इस वज़े से उसको हम लोग q suppose कर रहे हैं चुकि चेंज वहाँ पर बहुत कम दिखेगा तो इस वज़े से overall क्या suppose कर लिए हम लोग q suppose कर लेते हैं ठीक है तो delta is equal to q reversible by t absolute यानि formula निकल कर आया delta is equal to q by t total entropy change for universe अगर universe के लिए बात करेंगे तो universe में क्या होगा कि system plus surrounding तो universe के total entropy change के बात करते हैं तो system plus surrounding clear है अब clausius inequality एक law है जिसको हम लोग आगे देखेंगे उसमें बोला गया है कि universe का जो entropy होता है हो हमेशा positive होगा greater than zero होगा entropy change होगा हमेशा greater than zero होगा क्योंकि entropy जो होता हो हमेशा increase कर रहा होता यूनिवर्स का भले energy constant हो लेकिन entropy हमेशा increase करते रखता है अब यहां पर आपको कुछ बात बता दे हैं कि for a spontaneous process अब इसको भी हम प्रूफ कर लेकि spontaneous process के लिए delta is तो मान लो अपने पास ice cube हो और इसको freely छोड़ दिया जाए तो क्या हो जाएगा यह water में convert हो जाएगा तो randomness इसकी बढ़गी की नहीं और एक ऐसा process था spontaneous था ओके तो यहां ice से water जाने पर obvious सी बात है कि randomness जो है वो बढ़ जा रही है और यह spontaneously होगा melting जो होगा spontaneous होगा तो इसका entropy water का entropy greater और ice का entropy कम तो क्या होगा formula होता है product minus reactant तो प्रोड़क्ट का greater है और reactant का smaller है तो कैसा होगा positive value होगा और इसी हो जैसे delta s का value जो होगा वो greater than zero होगा clear है तो अब यहां से एक बात कहा जा सकता था कि अगर entropy यानि change in entropy का value अगर zero से greater है यानि positive है मतलब process spontaneous होगा मतलब entropy को spontaneity का criteria सपोच किया जा सकता था और यह कहां जा सकता था कि अगर delta s का value किसी process के लिए किसी reaction के लिए positive है तो वो process आपका spontaneous है अब देखिए thermal equilibrium के लिए अगर हम लोग बात करें है यहां पर तो delta s equal to zero okay entropy change यहां पर कितना है zero equilibrium process के लिए क्यों कि equilibrium process जो होगा और reversible होगा ओके जैसे ice और water के बिच मेंगर equilibrium relation है तो जितना ice water में convert हो रहा होगा उतना ही water ice में convert हो रहा होगा जितना ice water में convert करेगा उतना ही water ice में convert होगा तो इस तरीके से equilibrium maintain होता है कि जितना rate से यह वाला ice में convert हो रहा होगा उसी rate से यह वाला ice में convert होगा तो यह जो rate of conversion both sides का है यह equal होता है और इसी वज़ा से यहाँ पर आपका change in entropy जो होता है जीरो होता है किलियर है अब calculation of delta is for different process अलग-अलग process के लिए delta is का calculation करें तो for an ideal guess in reversible process delta is equal to dq reversible by t then du minus w by t तो अब आगे बढ़ाएं अगर हम लोग du by t minus w by t अब w equal to क्या होता है w equal to होता है minus p dv ओके तो यह plus p dv हो जाएगा clear है और यहाँ पर temperature change जो है वो t1 से t2 तक है यहाँ भी temperature change दिखाया जा सकता है लेकिन volume के बाद कर रहे है क्योंकि work done है तो work done में जब तक volume change नहीं दिखाया जाएगा तब तक वो आपका जो है वो work done 0 होगा तो v1 से v2 यहाँ पर work done हो रहा अब यहाँ पर अपने पास आ रहा है p by t तो according to ideal gas equation pv equal to nrt then p by t equal to nr by v okay तो यहाँ पर p by t equal to हम क्या रिख दे nr by v into dv पहले से था है okay अब यहाँ से nr को कॉम बाहर लेलो और dv by v का integration क्या हो जाएगा lan v और यहाँ पर n cv du equal to n cv delta t constant temperature है तो n cv delta t clear तो lan t clear है d t by t के लिए lan t t2 t1 then इसको लिख सकते है n cv lan t2 minus t1 plus nr lan v2 by v1 अब lan को अगर log में लिखूँगे तो 2.303 log लिखते है बस 2.303 log कर दिए ओके और उसके बाद अगर ideal gas के ही बात कर रहें तो volume और pressure एक दूसरे की निवर्सली proportional होते हैं तो उसको हम यहाँ पर कर दिए ओके तो b2 कुछ जगा p1 कर दिए तो यह हम लों का formula आया ideal gases के लिए ओके अब real gas के लिए बात कर लेते हैं तो real gas के लिए आपका pv equal to nrt तो valid होगा ने तो वहाँ पर work done जो होगा हो क्या होगा work done के लिए जो हम लों किये ते solve वो क्या हो जाएगा overall 0 हो जाएगा क्योंकि वो ideal gas equations हम लों क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा तो बच्चे का सिर्फ हम लों के पास delta u by t जिसको अगर constant pressure पर derive करते हो तो n cp log t2 by t1 और अगर constant volume पर करते हो तो n cp log t2 by t1 ओके ये real gas के लिए और ideal gas के लिए उपूरा अप लिक्याबल है जो formula हम लों को last में देखेए ये जो formula है ये ideal gas के लिए valid और real gas के लिए अलग-अलग condition पर ये अलग-अलग value है अब आगे for a solid or liquid delta is equal to t1 t2 तो du by t ओके so is equal to n c land t2 by t1 जैसा कि यहाँ पर हम लोग solve किये है ये इसको solve के बस उसी के base पर हम यहाँ पर इसको लिखती है तो चुकि solid और liquid की बात की जा रही है तो ये यहाँ पर heat capacity जो हो गया clear specific heat capacity log t2 by t1 फिर calculation of delta is surrounding clear तो delta is surrounding के अगर बात करते हो आप तो q system equal to minus q surrounding अगर यहाँ पर हम लोग बात करें ये मेरा system हो गया और बाहर क्या है surrounding है तो अगर यह system जो है heat को gain कर रहा तो positive plus q system है और तो surrounding का क्या हो रहा heat loss हो रहा heat loss हो रहा तो minus q surrounding और वहीं अगर plus q surrounding लिखें तो minus q system हो जाएगा then delta is surrounding equal to q surrounding by t तो q surrounding हम लोग माइनस q system by t लिख सकते हैं क्लियर तो यह एक formula निकल कर रहा है अब आगे बात करते हैं क्लॉसियस इनेक्वैलिटी की क्लॉसियस इनेक्वैलिटी का कहना है कि यूनिवर्जी ओफ यूनिवर्स इस constant बट इंट्रॉपी ओफ यूनिवर्स इज एवर इंक्रेजिंग यह हमेश्चा इंक्रेज होता रहता है और जिसके इमसराव लिख सकते हैं डिल्टा S universe equal to, या फिर डिल्टा S total equal to, डिल्टा S system plus डिल्टा S surrounding, अगर reversible process की बात करते हो, तो reversible process के लिए आपका greater than equal to zero होगा, पिर वहीं अगर आप irreversible process के लिए बात करते हो, तो ये irreversible process के लिए जो होगा आपका, ये, किलिए रहें, यह आपका greater than 0 जबकि spontaneous process होगा तब delta S जो होगा और चुकि positive होता है तो delta S is greater than 0 for the universe और वही एक irreversible non spontaneous process की बात करते हैं तो delta S universe जो है वो smaller than 0 होगा ओके इतनी बाते होगे समझ गया आप लो तो यह था हम लोगों का entropy से related कुछ बातें अब हम लोग अगले दिन इस पर based numericals को करेंगे और कुछ solution आपको provide कराया जाए और फिर मिलते हैं हम लोग next day कुछ numericals और साथ साथ कुछ topic के साथ ओके तब तक के लिए पढ़ते रहे हैं खयाल रखिए धन्यवाद